गुद मॉर्निंग फ्रेंज्स, मैं सुमती, होप आप लोग सब अच्छे हैं, कोरोना में सेफ हैं, घर में हैं, सुस्त हैं यह जो वीडियो में बनाई हूँ आज का बो है कैसे कि आप लोग पेडा गुजी में अच्छा मार्क स्कोर करेंगे जैसे कि हम लोग को पता है, बच्चे पेडा गुजी में ही कम मार्क लाते हैं, क्योंकि उनको यह पता नहीं है, जो मैं पिछले वीडियो में भी बोली थी, कैसे वो प्रेजन करेंगे जैसे कि वो कोई भी अगर कॉपी चेकर देख रहा है तो वो इंप्रेस हो जाएंगे, तो इस वीडियो में मैं बोल रही हूं कि अगर कुछ कोश्चिन है, थ्रू ए थ्रू अन एक्जम्पल, आइल सो अगर कुछ कोश्चिन है, उससे कैसे प्रेजन करोगे, एक आपके ब्रेजन करेंगे तो इसमाज में आना चाहिए कि अगर हम एक कोश्चिन लिखने जा रहे हैं तो हमको दो चीज मायं में रखना है कि कोश्चिन में क्या गिविन है, क्या क्या टर्म है और हमको हमारे आन्सर में क्या देना है, जैसे कि to write a question, we need first to make a concept map in our mind that what is given terms in the question and what should be in our answer. यहाँ पर एक टर्म आता है concept map, concept map का मतलब आप लोग पता है, फिर भी में next slide में बताऊगी, concept map जो होता है, वो एक आपको pictorial form में एक ग्राफिकल form में एक idea देगा कि मुझे question में क्या क्या input करना है, so that मेरा question impressive, attractive लगेगा, और ज्यादा तर आप लोग का पता होगा कि जब भी हम question return करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि सब कोई, जब copy check करते हैं, तो ज्यादा अंदर के क्या लिखता है, एक बच्चा क्या लिख रहा है, वो read नहीं करते हैं, वो क्या करते हैं कि points, आपका highlighted points क्या है, वो question में overall क्या input किये हैं, वो देखते हैं, तो ये दो चीज हमको fast mind में रखना है, कि हमारे question में क्या given है, terms जो है, वो क्या given है, उसी term से ही हम निकालेंगे, हमको answer क्या देना है, और second point की हमारा answer में क्या-क्या term रहना चाहिए, छेलो next, concept map जो मैं बोली, concept map क्या मतलब क्या है, concept maps are visual representations of information, they can take the form of charts, graphic organizers, tables, flowcharts, band diagrams, मतलब concept map जो होता है, वो हम क्या question में देंगे, answer, आज answer, उसको एक graphical form में हो सकता है, या फिर chart के form में हो सकता है, या फिर flowchart के form में हो सकता है, या फिर इते विल भी band diagram, कुछ भी हो सकता है, वो आपको frame करना है, mind में, कि मुझे इस question में यह यह देना है, और वो भी सबको sequential, कुछ specific order होना चाहिए, organized होना चाहिए, for example में आप लोग को एक example देखके समझाओंगी, so that आप लोग को यह easy होगा समझने के लिए, एक जाम फिर, suppose आपके question में एक question आया है, कि describe the importance of mathematics at secondary level, question तो बहुत अगर कोई पढ़ेगा तो लगेगा बहुत easy है, क्या है इसमें, importance of mathematics तो लिखना है, secondary level में क्या है, लेकिन question का अगर दो बार आप पढ़ोगे, तो यह mind में आएगा जो term describe है, describe the importance of mathematics at secondary level, यह नहीं पुछा है, what are the importance of mathematics at secondary level, वो पुछा है describe, describe मतलब एक broad term होता है, जो आप जो भी जानते हो, कि mathematics का important secondary level में क्या है, उसको आप describe करोगे, description दोगे, ऐसे नहीं कि आप point लिख के छोड़ दोगे, अगर वैसे point लिख के छोड़ दोगे, तो 16 mark जो आपका question आ रहा है, तो आप लोग point के हिसाब, यह नहीं बोल सकते, कि मैं 16 point लिखी हूँ, तो एक point के लिए, एक mark मुझे चाहिए, यह नहीं हम blame कर सकते है, तो यह जो tom है, describe, यही question को define करता है, कि नहीं, मुझे point लिखना है, मुझे कुछ description देना है, क्या देना है, बो मैं बोलती हूँ, कि जैसे कि हमारे यहाँ पर कुछ step होता है, यह सब हमको note में, copy में लिखना नहीं चाहिए, यह सब हमारे mind में होता है, रखना चाहिए, और इ क्या होगा, question में क्या given है, step 1 में, question में यह given है, importance of mathematics बोला है, तो अगर हम importance of mathematics के बारे में बोलेंगे, तो importance of mathematics अगर कोई लिखना चाहेगा, तो पहले क्या लिखना होगा उसको, क्या है mathematics फास्ट लिखना होगा, इसलिए, first one you should write, what is mathematics, then you will go second point, importance of mathematics, I hope first step आप लोग को समझ मे आ गया होगा, क्योंकि जो question में, जो tom है, importance of mathematics, उसे आप divide कर सकते हैं, कि mathematics क्या है, देन आप जा सकते हैं, importance क्या है, mathematics का, next is step 2, next question में क्या था, जो importance of mathematics पूछ रहा था, वो कौन सा लेबूल में पूछ रहा था, सेकेंडर लेबूल, तो यहाँ पर आपको यह भी explain करना है, कि सेकेंडर लेबूल क्या है, सेकेंडर लेबूल जो होता है, before going to सेकेंडर लेबूल, से जाने से पहले, आप लोग को जहें, आज सेकेंडर लेबूल, कॉम्स अंडर एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन सिस्टम, so you should write, few points about what is education, then you will go, level of education, जैसे कि हमारा level of education में आज आज सेकेंडर लेबूल, higher level, but higher level का कोई need नहीं है यहां पर, क्योंकि यह सेकेंडर लेबूल पुछा है, तो आप primary, elementary, secondary आप explain कर सकते हो, okay, then, this is important step, step 3, यह है कि concept map, जो आपको माइन में रखना है, कि मुझे एक 16 mark question के लिए, कौन सा heading देना है, और कौन सा steps लिखना है, कौन सा step follow करना है, so that I can get at least 14, या फिर 13, 14 marks, so, any kind of question you will get, कोई भी question हो, आपको introduction देना है, starting से, और conclusion लास्ट को देना, यह दोनों कभी भी मत भूलना, क्योंकि introduction में, जो copy देखते हैं, उनका एक overall idea आजाता है, और वो आपका जो लिखने का वो जो way है, उनका पता चल जाता है, यह introduction and conclusion क कभी में मत भूलना, हर question में कोई भी question आए, उसको देना, तो introduction fast है, introduction में question आता है, introduction में आप लोग क्या रखोगे, introduction में जैसे कि मैं बोली थी पहले वीडियो से, कि जो introduction हम देते हैं, वो question का background बताता है, मतलब यहाँ पर अगर question है, describe the importance of mathematics at secondary level, तो आपका introduction में क्या mathematics क्या है, उसका importance क्या है, थोड़ा बहुत, एक दो लाइन बस, और education क्या है, starting from starting you can I write also pedagogy क्या है, क्योंकि यह पेड़ागोजी का question है, मैं पहले वीडियो से बता ही थी, अगर pedagogy का कोई भी question आ रहा है, तो यह मत भूलना कि pedagogy क्या है, उसको describe करने के लिए, तो pedagogy क्या है, first बोलना है, उसके बाद education को आना है, pedagogy का role क्या है, education में, जो हम बोलते, importance of pedagogy, mathematics pedagogy क्या है, यह जो सारा चीज, इसको आप लोग introduction में रखोगे, so that, अगर कोई दिखेगा, आपका copy चेक कर रहा है, तो वो उनको पता चलेगा कि आप लोग को कुछ background के बारा में कुछ पता है, okay, and here she will also get the idea about your question, next, introduction के बाद आपको क्या लिखना है, mathematics in school, as our question depends on or indicate the mathematics in secondary level, importance of mathematics in secondary level, so second point हम को क्या लिखना है, mathematics in school, mathematics in school में क्या लिखना है, first mathematics स्कूल में क्या है, जैसे कि aims क्या है, उसका objectives क्या है, mathematics क्यों रखा गया है, वो सब आप इस पॉइंट में लिखोगे, mathematics in school, उसके बाद आप लिखोगे, about secondary level, क्योंकि ये question हमारा secondary level के पुछे है, तो about secondary level में क्या लिखोगे, कि स्कूल का कौन से क्या क्या लिखोगे, जैसे से कि में बोली थि इंट्रोडॉक्षन वे लाइन आप लिख सकते हो, यहाँ पर भी ऒुऑ ही लिख सकते हो, कि स्कूल में, जैसे कि हमारा primary level है, 1 to 5, elementary level है, 6 to 8, secondary level है, यह सब्पाप एक्सेंद कर सकता हो प्राइमेर लेबल किसे बोलते है, elementary level किसे बोलते है, सेकंदर लेब next important of mathematics यह सब जाने के बाद हमको लिखना है mathematics का important क्या है जो हम बोलते है यूज और significance of mathematics next लिखना है important of mathematics in school importance of mathematics तो सब को पता है लेकिन school में क्या है school curriculum में इसका importance क्या है जैसे कि मैं बुले थी mathematics का जैसे कि application है हमारा different subject में different area में और through mathematics we can identify realism और we can find out the nature of society यह सब आपको डालना है इसमें important of mathematics in school then we should go next step that is mathematics or secondary level यह तो जो सारे हम लेखे mathematics क्या है उसका importance क्या है secondary level क्या है यह सब लिखे लेकिन question में जो है particular लिखा है कि mathematics का role क्या है और importance क्या है in secondary level so हम को यहां पर लिखना है क्या है actually mathematics at secondary level primary level होगा mathematics बहुत different होगा elementary level से और elementary level का mathematics बहुत different होगा secondary level से तो यहां पर explain करना है कि secondary level में mathematics क्या है उसके बाद importance of mathematics at secondary level यह जो mathematics secondary level में है अभी तक तो हम को यह जन पता चल गया है कि mathematics का importance sorry mathematics है secondary level में बट अभी हम लिखेंगे mathematics है important क्या है secondary level में क्योंकि जैसे कि आपका first unit में ही है importance of mathematics at all level like primary level elemental level secondary level you can identify so mathematics का जो important label is differentiated type so यहां पर only particular about secondary level लिखना है यह सब हो गया पूरा हमारे question के बारे में question पुछा था कि describe करो describe का मतलब होता है कि हम कुछ example देखें यह सब कुछ जो भी लिखें हम theory उसको reflect करेंगे हम एक example के थूर से इसके लिए importance के बाद हम finally देंगे examples एक कोई question ले लो secondary level का उससे आप objective निकालो कि इस question से problem solving ability develop होता है बच्चे का critical thinking ability develop होता है different kinds of like logical thinking reasoning power यह सब बच्चे का develop होता है कैसे question लेके यहां पर explain करो जो कि example में आ जाएगा यह याद रखना अगर example देके आप कुछ question आटन कर रहे हो हो या लिख रहे हो वह अच्छा मार्क आप लाओ सकते हो अगर example नहीं दे रहे हो तो पुरा theoretical लिख रहे हो कुछ practical reflection नहीं दे रहे हो तो वह इतना effective नहीं होता है इसलिए हमेशा याद रखना कोई भी question अगर आ रहा है तो try करना उससे एक example देने के लिए नेक्स्ट यह सब पूरा overall खतम हो गया question के बार में लास्ट पाइंट इस educational implication यह बहुत important पुरा question में explain step by step करके आए हैं उसको overall यहाँ पर explain करना है कि जो mathematics से secondary level के यह total का education के ऊपर क्या impact पढ़ रहा है कुछ positive पढ़ रहा है या फिर कुछ negative है या फिर वो reflection लिखके reflection आप दे सकते हो इसमें okay lastly conclusion conclusion हमेशा ऐसे देना चाहिए जो कि आपका question को positive side लिए reflect करना चाहिए जैसे कि आप यहाँ पर लिख रहे हैं कि importance of mathematics सेकंडर लेबल तो यहाँ पर conclusion जो जो दो के आप लोग यह positively होना चाहिए यह से नहीं कि mathematics सेकंडर लेबल यह होना चाहिए था बहु होना चाहिए तब यह सा नहीं importance of mathematics क्या है क्यों है इस positively जो रेजल राता है mathematics का सेकंडर लेबल में mathematics है तो यह यह positive होता है यह develop होता है बच्चे का यह सब positively रेजल राता है इसको आप लोग conclusion में include कर सकते हो so friends यह overall हो गया steps की एक question अगर आता है आपको कैसे question को क्या होता है कि exam के हम जो question लिखते हैं यह mind में नहीं आता है कि इस time introduction के बाद में क्या लिखना start करूँगी कौन सा point में दूँगी कौन सा heading दूँगी क्योंकि यह सब जो question है पेडागोजी हुआ या फिर एजिकुशन का कुछ question लॉंग questions हुआ उसमें हम लोग रट्टा मरके नहीं लिख सकते हैं हम क्या करते हैं सिर्फ heading याद रखते हैं उसके बाद हम लिखते हैं खुद से लेकिन heading भी याद रखना भी अगर understanding उतना लेबल तक है तो heading भी याद रखना नहीं चाहिए क्योंकि खुद अगर रॉप में आप concept में बना होगे कि question में यह given है मुझे यह निकालना है तो आप लोग के खुद point निकल पाओगे क्या लिखना है question में so that you can get good mark in pedagogy I hope you all enjoy my teaching so any doubt if you have any doubt then please raise your question in chat box and please like and share and subscribe my channel अगर कुछ भी doubt है pedagogy का कोई भी question particular question है जो नहीं हो परा है या फिर आपको नहीं पता है कि कैसे express करोगे तो मुझे please लिख के भेजो कि यह question में video बना के बताऊंगी अगर अलग कोई भी problem ही related to pedagogy you can ask me thank you thank you so much have a nice day